मेरे भाइयों और दोस्तों, हमारी इस दुनियावी ज़िंदगी में हमें अपने ज़रूरत के वक्त बैंक में अकाउंट खोलना होता है और ये अकाउंट खोलना हमारे लिए ज़रूरी होता है, इसलिए हम ऐसा करते हैं। अकाउंट दो तरह का होता है, एक होता है सेविंग अकाउंट और दूसरा होता है करंट अकाउंट। सेविंग अकाउंट में तीन महीने में सूद आता है, इंटरेस्ट आता है। जिस एतबार से हमारे अकाउंट में पैसा होता है उसी एतबार से सूद भी आता है, लेकिन करंट अकाउंट में सूद नहीं आता है। यह और बात है कि करंट अकाउंट को मेंटेन करने के लिए उसमें पैसे रखने पड़ते हैं। मेरे भाइयों, हमें क्या करना चाहिए? अगर हमें अकाउंट खोलना है तो क्या करना है? हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम करंट अकाउंट खोलें। उसके लिए जो भी कागजात लगते हैं उसको हम बनाने की कोशिश करें और उसमें जो कुछ भी अकाउंट मेंटेन करने के लिए पैसा रखना ज़रूरी है उसे भी रखें। क्यों? इसलिए कि ताकि हम सूद से बच सकें, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लानत से बच सकें, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाराज़गी से बच सकें, जन्नत के रास्ते पर चलें, जहन्नम के रास्ते से बच सकें। लेकिन आज मौजूदा माशरे के अंदर हम और आप देखते हैं, मुसलमानों में बहुत सारे लोग सेविंग अकाउंट बैंकों में खोल करके रखे हुए हैं और उनके अकाउंट में सूद आता है, उनके पास कोई हिसाब किताब नहीं है। ना तो हिसाब किताब करके लिख करके उसको रखते हैं और अपने अकाउंट में उसको एक साइड में बाकी रहने देते हैं, और ना ही वो उसको निकाल करके अपने अकाउंट से साइड में रख देते हैं ताकि कभी जब वो अपने अकाउंट का इस्तेमाल करें, कोई चीज़ खरीदें, कहीं भी पैसा निकालें तो कभी ज़ीरो अकाउंट ना हो जाए। यानी अगर खाते में बैलेंस ज़ीरो हो जाता है और किसी शख्स ने सूद का हिसाब किताब नहीं लिख रखा है, उसको अलग नहीं किया है, तो आप बताइए गफलत में, कोताही में, सुस्ती और काहिली में एक शख्स, एक मुसलमान सूद का इस्तेमाल कर लेगा और अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लानत का मुस्तहिक हो जाएगा। तो मेरे भाइयों, हमें बेदार हो जाना चाहिए, हमें ख़बरदार हो जाना चाहिए कि कहीं हमारी ज़िंदगी में सूद तो नहीं है, कहीं बैंक अकाउंट के ज़रिए हमारी ज़िंदगी में सूद जो आ रहा है उसे हम कहीं अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं। कहीं हमने कई सालों से, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल से बैंक में सेविंग अकाउंट खोल रखा है और सूद तीन तीन महीने पर आता है, हमारे पास उसका कोई हिसाब किताब नहीं है। तो बताइए ये कितनी गफलत वाली चीज़ है, ये कितनी गलत चीज़ है। एक मोमिन तो इसको बर्दाश्त नहीं करेगा, एक मोमिन तो कभी सूद वाली ज़िंदगी पर अपने आप को बाकी रखना नहीं चाहेगा। तो अभी भी मौका है आपके पास, अभी भी मौका है कि आप सूद का पूरा डिटेल्स और डाटा निकालें। ये कैसे मुमकिन है? आप बैंक में।
जो पासबुक मिलता है उसको प्रिंट करा करके आप मालूम कर सकते हैं कि अब तक आपके अकाउंट में कितना इंटरेस्ट और सूद आ चुका है। दूसरा, बैंक स्टेटमेंट के जरिए आप मालूम कर सकते हैं और यह आपके लिए ज़रूरी है इसलिए कि आपने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर ईमान लाने का दावा किया है, आपने सूद को हराम माना है, सूद को अपनी ज़िंदगी से दूर रखने का वादा किया है और आपके लिए ये ज़रूरी है मेरे भाइयों कि आप ऐसा करें और सूद से अपने आप को बचाएं। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो याद रखो दुनिया की ज़िंदगी में तो नुकसान होगा ही होगा, आखिरत की ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा घाटे का सौदा होगा। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हर तरह के सूद से हमारी हिफाजत फरमा और कहीं अगर गफलत में, कोताही में हमारी ज़िंदगी में सूद बाकी है तो अल्लाह तू उससे हमें बाहर निकलने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह तू जब तक इस दुनिया में हमें ज़िंदा रख, हलाल खाने हलाल कमाने की तौफीक अता फरमा और जब हमारा ख़ात्मा हो तब भी इसी हालत में हो कि हलाल खाते हों, हलाल कमाते हों, ईमान पर साबित कदम हो, ख़ात्मा बिल खैर हो। आमीन। तक़ब्बल या रब्बल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।